मोदी जी का यह रवैया सही है, क्योंकि जो किसान के रूप में वहाँ गए हैं वो जमींदार हैं।
सही है।
पहले बात समझिए,
अच्छा, वो देश के वासी नहीं है, उनकी कुछ मांगे हो सकती है।
मांगे हो सकती है, अब 200-400 बीघा के जमींदार है, बीएमडब्ल्यू से चल रहा है, लेकिन सवाल है कि क्या वो जमींदार खेती करता है?
हाँ,
खेती तो मजदूर करता है।
दवा नहीं है भैया, कोई दवा नहीं है।
अंधभक्ति का इनको हर चीज अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है बस मोदी जी हो, मोदी मोदी बस।
पहले महंगाई डायन थी, थी।
हाँ।
ट्वीट किया है कांग्रेस के नेता है कि पहले महंगाई डायन थी चौदह से पहले, अब महंगाई भौजाई हो गई है।
अरे भाई, तो कांग्रेस से हम लोग को कहाँ दुश्मनी है? सवाल ये है कि कहना है हमारा कि हम तो आम आदमी है, ठीक।
आम आदमी के मन में क्या है मोदी जी को लेके?
मन में क्या है सुनिए, कहने का मतलब है कि हम रानी के बेटा को राजा नहीं बनाएंगे।
सुनिए, राहुल दिया है और देगा।
अच्छा अच्छा,
राहुल जी के राज में मैंने किसान को बिया खाद बहुत ढंग से दिया जाता था।
हाँ हाँ, हम्म। दिल्ली में किसानों का 2.0 आंदोलन शुरू हो चुका है, उसको लेके तमाम बॉर्डर को सील कर दिए गए हैं। कई ऐसे बॉर्डर हैं जहां पर कीलें ठोकी गई है और जो किसान अंदर आना चाह रहे हैं, दिल्ली के अंदर घुसना चाह रहे हैं, उन पे आंसू गैस के गोले बरसाए जा रहे हैं। गोले ड्रोन से भी बरसाए जा रहे हैं। उसको लेकर कई किसान घायल हो गए। उनसे राहुल गांधी ने बात किया है और उनको आश्वासन दिया है कि एमएसपी की गारंटी हम देंगे। जो झूठ बोलते हैं, झूठ बोलना जिनका दगा देना, जिनका धोखा देना जिनका यूएसपी है, वो एमएसपी की गारंटी क्या देंगे? एमएसपी गारंटी हम देंगे, ये राहुल जी कहते हैं। तो दिल्ली में जो किसान फिर से आंदोलन पे हैं, एमएसपी की गारंटी मोदी जी से मांग रहे हैं, तो क्या लगता है आप लोग को ये आंदोलन सही है? मोदी जी गारंटी दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे? राहुल जी बोल रहे हैं हम दे देंगे, क्या राहुल जी दे पाएंगे?
राहुल दिया है और देगा।
अच्छा,
राहुल जी के राज में मैंने किसान को बिया खाद बहुत ढंग से दिया जाता था, कम रेट में हर जगह।
हाँ हाँ, हम्म, अच्छा, हम्म,
और जो थोड़ी दिन में राहुल का सीट चला गया, नहीं तो एकदम खेत में बोरिंग गलता और लाइन सिस्टम होता।
हम्म, अच्छा,
किसान को माफिया है तो राहुल, मोदी जी नहीं है किसान
हाँ, मोदी जी भी तो गारंटी देते हैं किसान को, एमएसपी गारंटी देंगे मोदी जी?
नहीं, ये बस जितने बोलेंगे उतने झूठ होंगे।
नहीं देंगे। जितना किसान गए हैं ट्रैक्टर लेके, तो कील इतना मोटा मोटा गाड़ दिया गया है बॉर्डर पे, मोदी जी गाड़ गड़वा दिए हैं, क्या कहेंगे इस पे?
इस पर गरबा दिए हैं तो किसान सत पर है, उसको विजय होगा, किसान छोड़ेगा नहीं।
अच्छा, किसानों को तंग कर रही है मोदी सरकार,
एकदम पूरे तंग कर रहा है, कर रहा है तो उस समय बता देगा।
आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं ड्रोन से, कई किसान घायल हो चुके हैं अब तक, उनको दिल्ली जाने नहीं दिया, रोका जा रहा है, क्या कहेंगे?
क्या कहेंगे।
हाँ।
और किसान मजदूर पूरे शक्ति से मजबूत होगा,
हाँ, आप लोग किसानों के साथ हैं?
किसान मजदूर के साथ हैं।
अच्छा,
अरे राजा गरीब के साथ हैं, जो कि राजा गरीब को भलाए हुए, किसान को भलाए हुए, वही सरकार रहे भारत में।
हाँ अच्छा, क्या लगता है आप लोगों को, कुछ बोलेंगे सर? क्या लगता है मैडम, किसान जो है दिल्ली पहुंच गए हैं, क्या कहेंगे? क्या कहेंगे सर, इधर आइए। किसान जो है दिल्ली पहुंच गए हैं बॉर्डर पे, यूपी और जो टिकरी बॉर्डर है, यूपी गाजियाबाद का जो बॉर्डर है, वहां पहुंच, shambhu बॉर्डर पे पहुंच गए हैं और कीले ठोक दी गई है। तो मोदी जी के इस रवैये पर आप क्या सोचते हैं?
मोदी जी का यह रवैया सही है, क्योंकि जो किसान के रूप में वहाँ गए हैं वो जमींदार हैं।
सही है।
पहले बात समझिए,
अच्छा, वो देश के वासी नहीं है, उनकी कुछ मांगे हो सकती है।
मांगे हो सकती है, अब 200-400 बीघा के जमींदार है, बीएमडब्ल्यू से चल रहा है, लेकिन सवाल है कि क्या वो जमींदार खेती करता है?
हाँ
खेती तो मजदूर करता है।
अच्छा,
बिहार से तो सारा जाके वहाँ पर मजदूरी कर रहा है, पंजाब हरियाणा में तो खेत उला का बुआ रहा है।
हाँ, मतलब ये अमीर किसान है, गरीब किसान को इससे कोई लेना देना नहीं है।
अमीर किसान है वो तो बेचारा मजदूरी कर रहा है खेत में, वो तो मेहनत करता है, तो वह
अच्छा, तो एमएसपी में गारंटी मांग रहा है किसान, जो भी खेती करता है, क्या उसका मांग जायज है?
जायज़ की बात, जायज़ की बात नहीं हो सकती है, क्योंकि अभी जो भी खाद जो भी सामग्री है उसका रेट अभी अच्छा है, वो लोग को फायदा में मांगा है तो फायदा, मांगा है तो फायदा तो उन्हीं को ना है, किसानों को ना फायदा है।
हाँ हाँ, महंगा है कि सस्ता है? किसान पर सुनिए साहब, किसान पर जो है कर्जे 60% बढ़ गए हैं। 30 किसान, राहुल जी का ट्वीट है कि 30 किसान प्रतिदिन आत्महत्या कर रहा है। तो क्या ये मोदी जी के राज में कहते हैं कि हम किसानों के साथ हैं, चारे जाति होता है, युवा किसान महिला, हाँ?
किसानों को फायदा मिल रही है, मिल रही है फायदा, बहुत सारी योजना जो कि किसानों को डायरेक्ट लाभ हुआ है।
अच्छा, फिर आत्महत्या किसान क्यों कर रहे हैं?
हाँ, आत्महत्या वाली बात पहले बहुत ज़्यादा थी, अब तो कुछ उसका औसत कम हुआ है।
हाँ, तो किसान के हक हित में काम करते हैं मोदी जी?
हाँ, काम तो बढ़िया है सरकार की।
हाँ? अभी जो आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं, कील ठोक दी गई है, आंदोलन करने का अधिकार है इस लोकतंत्र में, तो कील ठोकने की आवश्यकता था?
तो सो आप क्षति पहुंचा के सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा के आंदोलन कर रहे हैं तो गलती है। आप
क्या क्षति पहुंचा दिया ये बताइए, तो अब तक तो कोई क्षति नहीं पहुंचाया है।
तो आप वहाँ पे नहीं गए हैं, लेकिन अब देखिए समाचार में दिखाया जा रहा है कि वहाँ पे बहुत सारा जो पुल पुलिया था, वो जो भी सरकारी संपत्ति है जैसे कि हेडलाइट वगैरह वगैरह बहुत कुछ सामान तोड़ फोड़ किया है लोग।
हाँ अच्छा, किसान क्या क्षति पहुंचा दिया? हाँ तो मतलब वो आतंकवादी जैसा उनको ट्रीट किया जा रहा है। हाँ पहले घुसेंगे, देखेंगे, गलती करेगा तब ना पुलिस करेंगे।
आतंकवादी नहीं कहा जाएगा उसको। लोकतंत्र में है कि आप मांग कीजिएगा, लेकिन उसका तरीका ना है।
तरीका सही तो आप तरीका बताइए,
आप तोड़ तोड़ फोड़ के आप कीजिएगा,
आपके हिसाब से क्या तरीका, तरीका बताइए ना आप।
तरीका तो आप पी I L दाखिल कीजिए कोर्ट में, न्यायालय में जाइए।
अच्छा हाँ, तो आंदोलन सड़क पे नहीं जा सकता है जनता, किसान सड़क, हाँ मतलब आंदोलन करना उचित नहीं है, न्यायालय तो है ही।
आप न्यायालय में जाइए ना महाराज, न्यायालय कहला है, न्यायालय क्यों बनाया गया है? आंदोलन क्या आप दिखाना चाहते हैं? हाँ, तो न्यायालय में जाइए ना पहले, न्यायालय क्या कहती है उसको देखिए, अगर आपको उस, उस प्रकार का लाभ नहीं मिल रहा है तो।
अच्छा हाँ, मतलब आंदोलन करना सही नहीं है।
आंदोलन करके आप क्या, आप, अरे आंदोलन कीजिएगा तो आप कहीं फील्ड में, हाँ आंदोलन करेंगे, गांधी मैदान में जाके धरना देंगे कि रास्ता लेके जाम कर देंगे, आम आदमी को उसे कष्ट ना हो रही है आम आदमी को।
लोकतंत्र में चुनाव होता है। आ, हाँ आम आदमी कष्ट हो रहा है, किसान को कष्ट हो रहा है तो उससे आम आदमी को तकलीफ़ नहीं है।
तब किसान, हाँ तो कष्ट हो रहा है तो न्यायालय में जाए ना किसान, हम कहाँ करें कि नहीं जाइए।
हाँ।
सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट काला बना है। आप बड़ा बड़ा जो ब्लैक कोट पहन के बैठे हुए लोग काला बैठा हुआ है, इसी के लिए ना बैठे हुए हैं लोग।
अच्छा। हाँ।
आप जाइए वहाँ।
क्या लगता है किसान गलती कर रहे हैं दिल्ली जाके?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अपनी मांग रखना जायज़ है।
अच्छा अच्छा। हम्म।
और शुरू से आज भारत का इतिहास रहा है कि जब जब यहाँ कोई परेशानियाँ आती हैं, PUBLIC को कष्ट होता है, तो आंदोलन से ही उसका सोल्यूशन निकलता है।
हाँ। हाँ हाँ। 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 सॉल्यूशन निकलता है, देश सुनता है, जगता है।
आज़ाद देश सुनता है, सरकार सुनती है और जागरूकता ही, जब जागरूकता आदमी में बढ़ती है तो उसको सरकार को मजबूरन नियम बदलना पड़ता है।
हाँ। हाँ। हाई भाई भाई साहब, हाई कोर्ट बोला है, कहाँ का? हरियाणा का हाई कोर्ट बोलता है, पंजाब हरियाणा का हाई कोर्ट एक ही है।
हाँ
तो वो बोलते हैं कि कील ठोकने की क्या आवश्यकता थी, सड़क को जाम आपने क्यों किया? ये सरकार से पूछती है, सरकार के पास कोई जवाब नहीं होता। कोर्ट कहता है किसान को आने से आप क्यों रोक रहे हैं, ये कोर्ट कह रहा है।
हाँ तो कोर्ट वो निर्णय लेगी,
किसान हमारे अन्नदाता हैं
हाँ?
अगर उसके विरुद्ध में होगा तो सरकार पे वो जो कार्रवाई हो सकती है।
और उनको कष्ट हो रहा है और आम PUBLIC आज
हाँ।
हाँ हम तो कहें ना कि न्यायालय में जाइए।
किसान की बात ना सुनकर सरकार की चमचागिरी कर रही है, चापलूसीगिरी कर रही है।
अच्छा।
बस सरकार का को कोई किसी तरह का सरकार के ऊपर आरोप नहीं लगाना चाहिए।
अच्छा।
बस है कि किसान ही गलत कर रहा है। अगर आप अपने हक की आवाज़ उठाते हैं तो इसका मतलब कि आप गलत हैं।
हाँ। हाँ। राहुल गांधी ने कल किसानों से बातचीत किया, कुछ किसान घायल हो गए थे, उनके आंख में चोट लगी थी, पैलेट जो जो भी आंसू गैस से पड़ गए थे, तो वो बोल रहे हैं कि हम गारंटी देंगे एमएसपी का।
जी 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 जी
ये मोदी जी का धोखा के धोखा का यूएसपी इसके पास में है, ये एमएसपी नहीं देंगे। तो क्या लगता है कि राहुल जी दे पाएंगे?
जी। राहुल जी आएंगे तो दे पाएंगे। अभी फिलहाल तो हम लोगों के पास ये समस्या है, किसानों की समस्या का दूर करना है।
अच्छा, तो मतलब किसान जो, जो आंदोलन कर रहे हैं, क्या लगता है कि जिस प्रकार जायज है?
जी, ये जायज़ है, बिल्कुल बिल्कुल जायज़ है।
आ, कील इतना मोटा मोटा कील ठोक दिया गया है रोड पे।
सौ रोड पर
सुनिए
हाँ
सुनिए,
सुनिए, भारत के अंदर में किसान पर भी राजा और गरीब टिके हुए हैं।
हाँ बाबा। हाँ हाँ। अच्छा।
यदि किसान का धरती नहीं उपजेगा, किसान मेहनत करके अनाज नहीं देगा, तो कितनों बोरा के बोरा रुपया रहेगा तो आप मनुष्य खाएगा
हाँ।
कुछ भी नहीं होगा।
क्या?
वाह बाबा जी, बाबा के बाद की हम
इधर आइए ना।
बस किसान को
समर्थन
हाँ।
मोदी जी को खबर लेना चाहिए और समझौता करना चाहिए कि भारत में अनाज नहीं उपजेगा तो ले पर ले हो जाएगा।
हाँ। अच्छा। ले पर ले हो जाएगा।
हाँ, किसान का आंदोलन एकदम सही है और किसान को समझौता करना चाहिए मोदी जी को, जो कि भारत मेरा आनंद रहे, रोटी सब्जी मिले और राजा और गरीब को सबको आनंद मिले।
हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ।
भारत में अनाज नहीं होगा तो ऐसे नहीं।
ड्रोन से जो है, हाँ, ड्रोन से जो है ना सर, आंसू गैस के गोले एक एक सेकेंड में छोड़े जा रहे हैं। कैसे देखते हैं इस कार्रवाई को?
इस कार्रवाई को ये सिर्फ
दिल्ली में बॉर्डर पे जहां किसान गए हैं, किसानों के ऊपर आंसू गैस के गोले ड्रोन से छोड़े जा रहे हैं। देख रहे हैं टीवी अखबार में।
जी नहीं सर, हम नहीं देखे हैं।
हाँ, तो कैसा लगा?
ये कार्रवाई मोदी जी की।
ये
हम्म
ये मोदी जी का कार्रवाई ये गलत लगेगा।
गलत है।
हाँ जब किसान पे जो
अच्छा,
जुल्म हो रहा है। जिस तरह से हम लोगों के ऊपर अंग्रेज ने शासन किया उसी तरह
ड्रोन से जो हमला करिएगा।
हाँ हाँ,
से मोदी के मोदी के राज में भी ऐसे ही हो रहा है। सेम सेम उन्हीं के नहीं कर
तो मोदी जी किसान के साथ न्याय नहीं कर पा रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं कर पा रहे।
पाए।
राहुल जी बोलते हैं कि हम न्याय करेंगे।
अगर करते
नहीं नहीं अगर करते तो आज ये पोजीशन पे नहीं होता ना।
हाँ,
आज आज उसकी बात नहीं होता ना भाई।
तो मोदी मोदी जी तो बोले थे कानून वापस ले लिए, बोले कि हम देंगे एमएसपी में गारंटी, क्या वो धोखा दे दिए?
अब वो अब वो तो ज़ाहिर सी बात है जब नहीं हो रहा है तो धोखा ही हो गया ना।
मोदी जी तो शुरू से गारंटी पर ही टिके हैं कि वो ये गारंटी दे रहे हैं, वो गारंटी दे रहे हैं, लेकिन आपको धरातल पर कौन सी गारंटी पूरी हो रही है?
हाँ हाँ, कोई गारंटी पूरी नहीं हो रही है।
उन्होंने कोई को आप ही बता दीजिए हमें, एक गारंटी जो उन्होंने किया, वादा किया है PUBLIC से, वो पूरी हुई है?
हाँ,
वो आप एक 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 गिनती कराइए,
क्या लगता है एक भी मोदी जी गारंटी पूरी हुई है धरती पर, धरातल पर?
बहुत बहुत कुछ काम हुआ है।
क्या हुआ है जरा वो बताइए आप।
हाँ बताइए, पूछ रहे हैं।
वो एक भी सवाल बताइए जो मोदी जी ने आपके लिए किया है, आपके लिए किया है, किनके कार्यकाल में क्या नहीं।
तो इनसे पूछिए कि किनके कार्यकाल में हुआ है, आप ही जवाब दीजिए।
ये बताइए, कांग्रेस के शासन, हम कांग्रेस की कांग्रेसी नहीं है, लेकिन ये बताइए कांग्रेस के शासन काल में एम्स बना, एम्स जो बना उन्होंने अपना क्रेडिट लिया, वहाँ लिया
हम्म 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 हम्म
हाँ हाँ सही बात है, एकदम बेटा जी।
एम्स का क्रेडिट मोदी जी लिए। एम्स का तो बना बिहार में, आप बताइए मोदी के शासन काल में।
ठीक है, जो नॉर्मल चीजें हैं, एम्स तो बहुत बड़ी चीज हो गई, जो नॉर्मल चीजें हैं।
अभी फिलहाल जो समस्या है ये जो किसानों
हाँ हाँ
देश के विकास के लिए वो भी एक मुद्दा है ना जी
के साथ हो रहा है मुद्दा है,
हाँ,
तब।
और आज किसान जो अन्नदाता है,
आप लोग इतना अंधभक्ति कहाँ से करते हैं? क्या देख के
अंधभक्ति का जवाब
न
कुछ कारण बताइए
यह है।
अंधभक्ति के पास कोई, कोई दवा नहीं है भैया, कोई दवा नहीं है।
अंधभक्ति का। इनको हर चीज अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है बस मोदी जी, मोदी मोदी बस मोदी।
पहले महंगाई डायन थी, थी ट्वीट किया है कांग्रेस के नेता है कि पहले महंगाई डायन थी चौदह से पहले, अब महंगाई भौजाई हो गई है।
हाँ।
अरे तो कांग्रेस से हम लोग को कहाँ दुश्मनी है? सवाल ये है कि कहना है हमारा कि हम तो आम आदमी है, ठीक।
आम आदमी के मन में क्या है मोदी जी को लेके?
मन में क्या है सुनिए, कहने का मतलब है कि हम रानी के बेटा को राजा नहीं बनाएंगे।
सुनिए।
एक लाइन में आई है नहीं,
अच्छा, हाँ,
हाँ।
सीधा बात है, रानी के
तो मोदी जी को राजा बनाएंगे तो अच्छी
बेटा राजा नहीं बनेंगे।
बिहार को मर्यादा जा रहा है, आप लोग को
बात है।
अभी तो और विकास
भरम है।
हाँ,
चल रहा है।
ये बिहार में बाजबरन तीन गो नेता लेकर के बहुमत जो सिद्ध किया है तो बिहार का धर्म गया, तेजस्वी यादव के कल धर्म नहीं गया, बाजबरन किया।
अच्छा, हाँ, चलिए हम बिहार पर आज बात नहीं करें, हम बात करें किसान पे।
आपका किसान मुद्दा था, यही ना मुद्दा था।
हाँ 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 हाँ
तो हम आप, आप तो बहुत पढ़े लिखे हैं, आप पढ़े लिखे हैं।
हम्म
कहने की बात है कि किसान मजदूर है कि किसान जमींदार है, पहले ये हमको बताइए। आप इसको कैसे डिवाइड कीजिएगा कि जमींदार किसान है कि किसान मजदूर है?
हाँ हाँ हम्म
अरे जमींदार रहो कि छोटा किसान रहो कि बड़ा किसान रहो, सबको फायदा होगा, छोटा
एमएसपी तो सबका फायदा करेंगे ना भाई, एमएसपी सबको चाहिए ना
आप
बड़ा सबको फायदा
भाई।
जो बोले कि लोग किसान मर जा
होगा।
वो एक
कमाल बात है,
रहा है,
मुद्दा है, वो एक मुद्दा है।
गोला बात बोलते हैं।
बहुत अच्छा बात बोले, हमको अच्छा लगा कि किसान और मजदूर में अंतर है।
वो बटाई दार
कई ऐसे लोग हैं जिन पर जिनके पास सौ बीघा जमीन है, हजार बीघा जमीन है, हजार एकड़ जमीन है। कई ऐसे लोग हैं जिनके पास रहने के लिए जमीन नहीं है, वो मजदूरी करता है, हाँ, उसको जमीन नहीं है।
साधारण मजदूर खेती करता है, मजदूर खेत में जा रहा है, उसको एमएसपी से क्या है?
ये एक समस्या है इस देश में।
एमएसपी तो जमीन वाला के ना मिलेगा, किसान जो मजदूर है।
हाँ बिल्कुल, लेकिन किसी को तो मिले।
अरे भाई तो किसान मजदूर के लिए तो सरकार बहुत सारी छः हजार दस हजार बहुत तरह की योजना मिल रहा है, मिल रहा है पैसा।
हाँ हाँ, चलिए, क्या क्या कहेंगे, क्या नाम हो गया आपका?
मेरा नाम साधना पासवान है। मैं
पासवान जी, क्या लगता है आपको, किसान दिल्ली में टिके हुए हैं बॉर्डर पे, अंदर नहीं जा पा रहे हैं, मोदी जी उनके लिए पूरी व्यवस्था की है, इतना मोटा मोटा कील है और ड्रोन से जो है ये आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं ताबड़तोड़, कैसे देखते हैं?
कहने का मकसद ये है, किसान के ऊपर जुल्म हो रहा है, जुल्म हो रहा है।
जुल्म हो रहा है। हम्म
जिम्मेदार लोग तो खेती करते नहीं हैं, मजदूर लोग खेती करते हैं।
हाँ
तब जो किस जो जो जिम्मेदार लोग है उसका उसका कहा ना बलैया बटैया बिल पास कर देते हैं, जो बटैया करेगा उसका ही खेती हो जाएगा।
हाँ, अच्छा, आइए
ये करवाइए मोदी से कह के। जिसका दो सौ तीन सौ या चार सौ बीघा जमीन है वो अपना खेत नहीं चिंता है, और जो मजदूर आदमी है वो खेत करता है तक जो बड़ा बड़ा जिम्मेदार लोग कहाँ कर पा रहे हैं।
आइए, आइए। किसान के साथ न्याय नहीं कर पा रहे मोदी जी, क्या लगता है आपको किसान के साथ न्याय कर पा रहे मोदी जी?
आज किसान के साथ न्याय नहीं कर पा रहे हैं। कल कल हो रहा था ना, कल हो रहा था ना, आज के रेट में नहीं हो पा रहा।
अच्छा भाई, आंदोलन कोई करेगा तो उस पे आप जो है कील ठोक देंगे सड़क पे, ऐसा इतिहास सुनिए ना, ऐसा कौन है, कौन है फिर क्या, कौन है वो?
वहाँ आंदोलन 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 करने वाला कौन है? किसान है वहाँ, किसान है, एक भी किसान नहीं है, एकदम सब बड़ा आदमी है, एक भी किसान आतंकवादी नहीं कहेंगे उसको, वो आतंकवादी की तरह बिहेव कर ही रहा है, आतंकवादी कह भी दे तो उसमें कोई हर्ज नहीं है।
आतंकवादी है वो, क्या कहेंगे आप? अच्छा, तो है कौन वो?
यानी हम आज आज हमारे आदमी के बीच में पुलिस वाला कौन, हमारे आदमी को कोई बीच में आदमी है, उसके साथ रोड़ा पत्थर जो फेंक रहे हैं, आप उसके साथ अच्छा कर रहे हैं, उसके ऊपर फेंक रहे हैं जी, फेंक रहा है।
ये भाई तो वहां कौन आंदोलन कर रहा है? अच्छा, रोरा पत्थर, किसान रोरा पत्थर फेंक रहा है।
आप देख सकते हैं कहीं भी चैनल पे, किसी चैनल पर देना,
किसान ही नहीं रहेगा तो कहाँ से
हाँ?
किसान एक भी
खाएगा मोदी जी?
हाँ।
किसान उस जगह रियल किसान नहीं है,
कौन है सब
नहीं, किसान खेती नहीं करेगा तो कहाँ से खाएगा?
सब नेता है, सब नेता टाइप का आदमी, एक भी किसान नहीं है उस जगह रियल में।
किसान? ठीक है, किसान मान लेते आपके हिसाब से नहीं है, तो किसान चाहता है एमएसपी, अपने अपने फसल की गारंटी दाम चाहता है, क्या वो मांग जायज है या नहीं है?
किसान नहीं रहेगा तो कहाँ कौन खाएगा? अपने जन्मा लेगा मोदी जी।
उसके लिए तो मोदी जी बोल ही दिए हैं कि हम हम
अरे तो कब करेंगे, कितने दिन, कितने दिन इंतजार करना पड़ेगा?
मोदी जी से खेती हो जाएगा।
आप आज बोल रहे हैं, आज ही हो जाना चाहिए।
अरे आज नहीं, पिछले साल कितना साल से आंदोलन चल रहा है भाई साहब, उन्नीस में चालू हुआ था, याद है आपके पूरा सरकार का टाइम खत्म हो रहा है,
ये 2019 में चालू हुआ था, दुनिया जी 19 में चालू हुआ था, तो उसके ऊपर काम हो ही रहा है, कागजी कार्रवाई है, काम हो ही रहा है, ऐसा थोड़ी है काम नहीं है।
कितना साल काम कर पाएंगे आप?
आप सत्तर साल चला है, सत्तर साल में आप चालू कर पाए थे, एम एस पी लागू कर पाए थे?
तो मोदी जी बोले ना कि गारंटी इनका होता है।
अरे हम तो चाहते हैं कि बटैया बिल लागू हो जाए बिहार में या पूरे भारत में, कि जो किसान खेती कर रहा है उसका ही पर्चा करके दिया जाए।
हाँ, अच्छा, हमको ये बताइए कि आप उनको क्या मानते हैं, क्या किसान नहीं है तो है कौन?
ना चला तुम खेती करबे नहीं करते छिनरी भाई तो खाएगा कहाँ से?
सब सब किसान नहीं है, एक भी मजदूर किसान नहीं है,
किसान कर रहा है खेती कर
एक भी नहीं अच्छा।
एक भी नहीं है। वो सब नेता अपने अपना पेट भरने के चक्कर में है।
चलिए, नेता ही है, मान लेते हैं नेता ही है, तो उस नेता पर आंसू गैस का गोला छोड़ना ड्रोन से ये जायज है?
नहीं, ये जायज नहीं है, ये जायज नहीं है।
हाँ? मोदी जी छोड़वा रहे ताबड़तोड़, हर सेकेंड एक गोला जा रहा है।
तो मोदी जी ये तो आंसू गैस का गोला छोड़वा रहे हैं, पत्थर कौन फेंकवा रहे हैं?
हाँ? हाँ?
पत्थर कौन फेंकवा रहे हैं?
पत्थर फेंक रहे हैं किसान, किसान पत्थर लेके आए हैं।
हाँ जी, एकदम फेंक रहे हैं, एकदम आए हुए हैं जी।
अच्छा, कील सुनिए ना, कील जितना।
अरे भरो दिन बांका में धान छीटता।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।